अस्सलाम वालेकुम, The cooking hut में खुशामदीद। आज हमारे The cooking hut में बनने जा रहा है mango kulfa. चलें देखते हैं हम इसे कैसे बनाते हैं।
mango kulfa बनाने के लिए हमने एक लीटर दूध लिया है और इसको हम अच्छे से बॉयल करेंगे। जी तो दूध में बॉयल आ चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे चीनी। चीनी हमने थ्री फोर्थ कप या तीन चौथाई कप ऐड की है। ये मीठा आपकी चॉइस के मुताबिक है, अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा चीनी भी डाल सकते हैं। मैंने थ्री फोर्थ कप इसमें चीनी ऐड की है। इसको जल्दी से हिलाएंगे इस तरह से और साथ ही हम इसमें इलायची पाउडर शामिल कर देंगे जो कि वन टीस्पून है। चीनी ऐड करने के बाद हम इसमें मुसलसल चम्मच हिलाएंगे ताकि जो चीनी हमने इसमें डाली है वो अच्छे से डिज़ोल्व हो जाए। चीनी डिज़ोल्व हो चुकी है। अब हम वन फोर्थ कप दूध हमने लिया है। इसके साथ ही हमने दो टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर और एक चौथाई या वन फोर्थ टी स्पून हमने लिया है येलो फूड कलर। सबसे पहले हम इसमें कॉर्नफ्लोर डालेंगे और साथ ही हम इसमें फूड कलर ऐड कर देंगे। अब इसमें दूध मिक्स कर देंगे। ये हमने कॉर्नफ्लोर और इसमें येलो फूड कलर दूध में ऐड कर दिया। फ्लेम हमने लो कर दिया है इसका और हम इसको इसमें आहिस्ता आहिस्ता से शामिल करेंगे और चम्मच मुसलसल हिलाते रहेंगे। अब हम इसमें साथ ही खोया शामिल करेंगे। ये मैंने खोया लिया है, एक पाव खोया ये, और ये फीका खोया है, इसे मावा कहते हैं। ये आपको हलवाई की दुकान से मिल जाएगा। हम कॉर्नफ्लोर के साथ ही इसमें खोया शामिल कर देंगे। खोया हमने शामिल कर दिया। अब जब तक खोया मेल्ट होगा इसमें, जब तक हम इसको पकाएंगे। इसमें खोए के मेल्ट होने तक हम इसमें मुसलसल चम्मच हिलाते रहेंगे। जी तो इसमें खोया जो है वो डिज़ोल्व हो चुका है, अच्छे से मेल्ट हो गया है। जब हमने खोया ऐड करना है तो हमने इसको लो फ्लेम पर मुसलसल चम्मच हिलाते रहना है। अब मैं फ्लेम ऑफ कर रही हूँ और इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे।
जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तो फिर हम इसमें क्रीम शामिल करेंगे और mango प्यूरी शामिल करेंगे, लेकिन इसका बहुत अच्छे से ठंडा होना बहुत ज़रूरी है। अभी देखिए इसमें से भाप निकल रही है, ये बहुत ठंडा होगा, रूम टेम्परेचर पर आएगा तो फिर हम इसमें बाकी कुछ और चीज़ें शामिल करेंगे।
जी तो हमारा जो है ये मिक्सचर बिल्कुल ठंडा हो चुका है अच्छे तरीके से। अब हम इसमें शामिल करेंगे क्रीम। याद रखें कि आपने इसको बहुत अच्छे से ठंडा करना है, अगर ठंडा नहीं होगा तो आपका kulfa अच्छा नहीं बनेगा। इसलिए मैं ये मिल्क पैक की क्रीम इस्तेमाल कर रही हूँ, टू हंड्रेड एम एल। ये क्रीम शामिल कर देंगे इस तरह से। अब इस क्रीम को हम हैंड विस्क की मदद से इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। क्रीम अच्छे से हमने इसमें मिक्स कर ली है। अब हम ये मैंने आम लिए थे, पके हुए आम, और मैंने इसको छील कर ग्राइंड कर लिया, इसकी प्योरी बना ली है। ये आधा किलो आम थे। अब मैं इसको इसमें मिक्स कर लूँगी। mango प्यूरी हमने इसमें शामिल करके अच्छे से मिक्स कर लिए। अब हम एक एयर टाइट कंटेनर लेंगे इस तरह से और उसमें हम इसको डाल देंगे। इस कंटेनर में हमने इसको डाल दिया। अब हम इसको बंद कर देंगे और चौबीस आवर्स के लिए हम इसको फ्रीज़र में रख देंगे। चौबीस आवर्स गुजर चुके हैं और हमारा kulfa, mango kulfa यमी बिल्कुल रेडी है। चले आए इसको डिश आउट कर लेते हैं। ये मैंने दो कंटेनर्स में डाल लिया था, एक इसमें डाला था और एक इस बड़े वाले कंटेनर में डाला था। तो छोटे वाले कंटेनर में जो डाला था उसको हम डिश आउट कर लेते हैं। इसको हम डिश आउट कर लेते हैं। ये इसे हम काट लेते हैं। ये देखिए इस तरह से कितने आराम से और कितने मज़े से कट रहा है ये। जी तो kulfa हमने कट कर लिया है। अब हम इसको कप में रखते हैं। इसे हम इस तरह से गार्निश कर लेते हैं और ये हमारा मज़ेदार mango kulfa तैयार है। जी तो हमारा mango kulfa तैयार है। आप इसे अपने घर में ज़रूर बनाएं और अपनी गर्मियाँ इंजॉय करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।